जुलाई महीने में मेश राशी वालों को किस तरीके के अपना महीना प्लान करना है? क्या है मासिक राशी फल? इसके विशे में हम लोग आज चर्चा करेंगे मेश राशी या मेश लगन मेश राशी वालों का जो स्वामी है मंगल वो करक राशी में विद्धिमान है यही घर इनका नीच का भी है और चोथे घर में है और यह बारा जुलाई को यह अस्थ हो जाएंगे सूर तीसरे भाव में हैं मिथुन राशी में और ये सत्रा जुलाई को ये मिथुन राशी से करक राशी में चले जाएंगे चौथे इस्थान पे जो की सुक का इस्थान बुद्ध ग्रे चौथे इस्थान पर हैं यानि करक राशी में 8 जुलाई को ये वक्री हो जाएंगे और 14 जुलाई को ये अस्त हो जाएंगे और 30 जुलाई को ये फिर से उदित हो जाएंगे और 31 जुलाई को ये पुने मितुन राशी में यानि तीसरे भाव में आ जाएंगे ब्रहस्पती आठ्वे इस्थान पे हैं व्रश्चिक राशी में वक्री हैं शुक्र तीसरे इस्थान पे मितुन राशी में हैं नौ जुलाई को शुक्र अस्थ हो जाएंगे अस्थ ग्रहकावी एक प्रभाव होता है इसके लिए हमारा शुक्र अस्त पर अलग वीडियो है इसको भी आप देख सकते हैं 23 जुलाई को करक राशी में चौते भाव में ये प्रवेश करेंगे शनी नवे भाव धनु राशी में है राहू तीसरे भाव मिथुन राशी में विद्यमान है केतू नवे भाव में विद्यमान है जहां धनु राशी है दर्शकों ये था ग्रहों की स्थिती मेश राशी वालों के लिए कहां कौन सा ग्रह है अब इस महिने कैसे प्लान करें इस महिने का जो मेन अपना मूड होगा जो विचार होंगे कि किस क्या मूड रहेगा इस महिने ये थोड़ा सा सुख प्रदान रहेगा यानि हलका सा आलस रहेगा या यह कहें कि कमफर्ट जोन में हमको रहना होगा मंगल चुकि चौथे बाव से संचरन कर रहे हैं तो घर से सम्मंदित फोकस रहेगा मा के साथ इस महिने कुछ अटेच्मेंट रहेगा उनको समय भी जादा देना है और अगर मा आपके साथ नहीं रहती है तो उनको भी फोन से या उनको बुला सकते हैं या उनके पास जा सकते हैं तो मा से कनेक्ट होना बहुत जरूरी है यही अगर आफिस में चलते हैं तो केरियर में जो हमारा ही जो सोल है जो हमारा जो स्वामी है मंगल वो केरियर को देख रहे हैं और जहां पर देख रहे हैं वहां पर उच्छ दिर्स्ती है तो केरियर भी ओवर ओल अच्छा रहेगा कुछ कठोर निर्ने लेने पड़ सकते हैं आफिस में अगर आपका सब आर्डिनेट नियम से काम नहीं कर रहे हैं तो हलकी फुलकी डांट लगा सकते हैं यानि अनुशाशन मेंटेन करके रखना होगा और जो व्यापारी वर्ग अगनी से सम्मंदित खाने पीने से सम्मंदित, रेस्टोरेंट है, होटल है या जनरल मर्चेंट की दुकान है तो उसके लिए दिन अच्छे हैं पूरे महीने काफी प्रोग्रेसिव रहेगा बाकी आगे हम आपको बताएंगे कौन-कौन सी डेट अलर्ट हैं जो अलर्ट रहना है लेकिन overall career wise समय अच्छा है चुकि बुद्ध की दृस्टी भी मिश्रित रूप से career पर पढ़ रही है इसलिए energy के साथ-साथ planning भी करनी है हमेशा बल से काम नहीं होगा दिमाग भी लगाना है किसको कितना डाटना है किसको कब पुछकारना है किस से कब अच्छे से बात करनी है ये सब मिश्रित रूप से आपको calculate करके चलना होगा स्वास की दृस्टी में आते है स्वास की दृस्टी में अगनी तत्व परधान यहीं पर हर्दय है हर्दय में ही अगनी है तो acidity बन सकती है आप कहीं बाहर खाना खाने जाएं तो मीनुकार्ड में देख लीजे कि वो चीज मंगाई है जिसमें gravy कम हो, मिर्च कम हो सादा हो सूप पीजिए ऐसी चीज़ खाई है जिससे कि acidity ने बने और इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है चुकि बुद्ध भी साथ में involved है तो बुद्ध तो salad है आप salad खाईए व्यायाम भी शामिल करके रखिए क्योंकि मेश वाले को तो स्वामी जब मंगल है तो मंगल को मजबूत करने के लिए व्यायाम, exercise, अपने fitness को ध्यान लखना और fit रहना अब चलते हैं कुछ कब-कब आपको active रहना है कुछ dates हैं इस दिन आप active रही है आलस बिल्कुल नहीं करिए जैसे, note कर लीजे इसको 6 जुलाई को 7 जुलाई 15 जुलाई 16 जुलाई 25 जुलाई और 26 जुलाई इन dates को आपको आलस नहीं करना है और office से छुट्टी तो बिल्कुल मत लीजे active रही है एक दो dates आपको मैं बताना चाहता हूँ जिस समय आपको knowledge लेनी है knowledge जोरी नहीं है पढ़ाई से होगी अच्छी movie से हो सकती है अच्छे content देखने से हो सकती है अच्छे book पढ़ने से हो सकती है 13 और 14 जुलाई ये दो दिन नोट कर लीजे अच्छे content देखिए अच्छी movie देखिए प्रेणा दायक स्तुरो ढूणिए technology से related 2 जुलाई और 3 जुलाई है इस दिन आपको कुछ technology से related काम कर सकते हैं कुछ e-books पढ़ सकते हैं कुछ mobile पर कुछ देख सकते हैं कुछ सीख सकते हैं अब दर्शकों चलते हैं date alert पर आपको कुछ dates में थोड़ा साधान रहना है वो dates हैं इस महिने की 8 तारिक 9 तारिक 13 तारिक 14 तारिक 22 तारिक 23 तारिक और 24 तारिक यह date alerts है इस बीच में थोड़ा सा कोई बहुत बड़े decision ही लेने चाहिए सामाने तोर पर चलना चाहिए